Hey guys, what's up, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। मेरा नाम है Nishant Kumar, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं और मैं आप लोगों को यहां पर पढ़ाने आ गया हूं फास्ट ट्रैक टैक्सेशन, जिसमें हम लोग कर रहे हैं जीएसटी। और आज हम लोगों को करना है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसमें से एट मार्क्स के क्वेश्चंस आप बहुत आराम से एक्सपेक्ट कर सकते हो। एट मार्क्स से कम के क्वेश्चंस इसमें नहीं आते और एट मार्क्स के जो क्वेश्चंस आते हैं इस वाले चैप्टर में वो कंपल्सरी क्वेश्चन होता है, राइट। तो आपको याद है लास्ट क्लास में जो इनपुट टैक्स क्रेडिट वाला क्वेश्चन हम लोगों ने किया था, एकदम लास्ट में इनपुट टैक्स क्रेडिट वाला जो क्वेश्चन किया था, उसी के और एडवांस्ड लेवल के क्वेश्चंस जो हैं वो इस वाले चैप्टर में आते हैं, राइट। तो आ, काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, काफी अच्छे क्वेश्चंस इससे आते हैं, तो फिर हम लोगों को इसको रिवाइज करना है। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, ये मेरे बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है जिसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। Right, so this is me. My name is Nishant Kumar. I'm a chartered accountant by qualification and an educator by passion. I'm the co-founder of Ekagrata EduServes and the author of various books. मेरी इनकम uh, टैक्स और जीएसटी की दोनों बुक्स आउट हो चुकी हैं और आप लोग मेरी वेबसाइट पर जाकर इनको परचेज कर सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चंस जीएसटी की बुक में मैंने एक्स्ट्रा इंक्लूड किए हुए हैं और इनकम टैक्स की बुक में भी मैंने एक्स्ट्रा इंक्लूड किए हुए हैं, ठीक है। तो uh, मैं मतलब हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इन बुक्स को परचेज करके इनसे जो भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस है वो आप लोग करो, right? I've taught thousands of students in the last seven years. I've been an educator at an academy. This is my Instagram handle. I teach mathematics to CA Foundation, Taxation to CA Intermediate, and this is my website www.kumarnishant.com, जहां से आप मेरी टैक्स की बुक्स को परचेज कर सकते हो। ये मेरा शेड्यूल है। नवंबर 2023 के स्टूडेंट्स के लिए रोज रात को 9 बजे मैं इसी यूट्यूब चैनल पर फास्ट ट्रैक टैक्सेशन के लिए आता हूं और मई 2024 के लिए एकाग्रता ऐप पर मेरी क्लासेस दिन में दो बार चलती हैं। एक सुबह सवा दस बजे क्लास चलती है जहां पर मैं इनकम टैक्स पढ़ाता हूं और एक दोपहर को तीन बजे चलती है जहां पर मैं जीएसटी पढ़ाता हूं। इसके लिए आप आप ये एकाग्रता का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो एंड अभी आपको मिल रहा है फोर्टी परसेंट ऑफ। तो मई ट्वेंटी के लिए ये क्लासेस यहां पर चल रही हैं। नोट्स का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नोट्स के अंदर आपको शेड्यूल नाम की एक स्प्रेडशीट भी दिखाई देगी जहां पर आपको पूरा आगे का शेड्यूल और जितने भी पुराने लेक्चर्स हुए हैं along with the links and everything आपको सब कुछ मिल जाएगा। नोट्स आपको वहां पर मिल जाएंगे। एक्स्ट्रा uh, क्वेश्चंस के लिए आप टैक्स की बुक रेफर कर सकते हो। You can purchase this book from my website kumarnishant.com। मई 24 वाले स्टूडेंट अगर आप हो या मई 24 के आगे आपका अटेम्प्ट है तो प्लीज ये वाले सेशंस आप मत देखिए, ये वाले सेशंस आप लोगों के लिए नहीं है। Let's get started. अपना थर्ड लास्ट चैप्टर है that is payment of tax, ठीक है। आओ पढ़ते हैं। यहाँ पर बड़ा सिंपल सा है, मैंने सारी चीजें आप लोगों को जैसे हम लोग हमेशा से करते आ रहे हैं, मैंने सारी चीजें आपको क्रिस्प कंसाइज मैनर में शॉर्ट में आप लोगों को देकर रखी हुई है। तो सबसे पहले यहां पर आ रहा है section 49 manner of payment of tax interest etcetera, ठीक है। तो आप लोगों को इसका मैंने पूरा एक बार एक बेसिक प्रोसेस मैंने आप लोगों को लास्ट चैप्टर में भी पढ़ाया था, नहीं सॉरी लास्ट चैप्टर तो रजिस्ट्रेशन किया था, last to last chapter input tax credit हम लोगों ने किया था, ठीक है। तो जो चैप्टर एट हम लोगों ने इनपुट टैक्स क्रेडिट किया था वहां पर स्टार्टिंग में मैंने आपको इसका पूरा बेसिक स्ट्रक्चर बताया था कि किस तरह से आपको टैक्स वगैरह पे करना होता है। तो आप G S T R three B अपना रिटर्न फाइल करते हो, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आप अपना पैसा डालते हो और इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से फिर आप G S T R three B में अपना टैक्स जो है वो पे करते हो। तो सबसे पहले you have to deposit your amount into the electronic cash ledger. तो when you are paying tax, interest, penalty, fees और other amounts, they are credited to the electronic cash ledger. पहले electronic cash ledger is basically like a wallet, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर जो होता है that is basically like a wallet. तो वॉलेट में आपने पहले पैसा डाला, ठीक है, वॉलेट में आपने पहले पैसा डाल दिया, उसके बाद क्या होता है, <clears throat> Payment methods include internet banking, cards, NEFT, RTGS और प्रिस्क्राइब्ड मोड्स, मोड्स, तो आप इनके थ्रू डाल सकते हो इसमें। The electronic cash ledger is a summary maintained on the GST portal. <clears throat> तो जीएसटी पोर्टल पर ये बेसिकली क्या हो जाता है, ये जीएसटी पोर्टल का वो हो जाता है, वॉलेट हो जाता है, ठीक है, ये जीएसटी पोर्टल का वॉलेट हो जाता है। आगे देखो, आगे पढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर crediting input tax credit to electronic credit ledger. तो जो भी जीएसटीआर टू बी में आप अपना सेलेक्ट करते हो कि ये एलिजिबल है, ये एलिजिबल है, वो ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्रेडिट हो जाता है। Input tax credit is credited to the electronic credit ledger. ITC is the credit for tax paid on inputs used in the business. तो ये सब आपको पता है। Ledger maintenance is as prescribed, तो वो मतलब ऑनलाइन ही ये सब हो जाता है। अब देखो utilization of electronic cash ledger, जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में बैलेंस पड़ा है उसका यूटिलाइजेशन किस तरह से होगा। तो amounts in the electronic cash ledger are used for various GST act payments. तो यहाँ पर इंटरेस्ट, पेनल्टी, फीस वगैरह सबके लिए यूज हो जाएगा। Usage subject to conditions, restrictions and time limits. तो ये प्रॉपर जो भी टाइम लिमिट्स वगैरह है वो यूज आपका हो जाता है, ये सब आप लोगों को पता है। Transfer of CGST to IGST, SGST, UTT in electronic cash ledger. देखो अब यहां पर क्या हो जाता है, <clears throat> इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर जब भी आप पेमेंट करते हो तो आपके पास मल्टीपल हेड्स होते हैं, ठीक है, सीजीएसटी, एसजीएसटी, जो आपका आईजीएसटी है, उसके बाद इंटरेस्ट, फीस वगैरह, राइट। तो अगर आपको किसी एक हेड में से, अगर आपको किसी एक हेड में से किसी दूसरे हेड में अमाउंट ट्रांसफर करना है तो क्या आप कर सकते हो? हाँ। तो registered persons can transfer amounts to various heads. Transfer can be done on the common portal. Transfer conditions apply and it is treated as refund. ठीक, आओ देखो ट्रांसफर्ड अमाउंट डीम्ड डिपॉजिट, तो transferred amount is treated as deemed deposit, ये आप लोगों को पता ही है। देखो utilization of electronic credit ledger for output tax. अब सुनो, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में जो आईटीसी का बैलेंस होता है वो सिर्फ और सिर्फ आउटपुट टैक्स के लिए ही यूटिलाइज किया जा सकता है। मतलब अगर आपको कोई इंटरेस्ट, फीस या पेनल्टी वगैरह पे करनी है तो वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से ही पे होगी, ठीक है। आईटीसी से सिर्फ और सिर्फ आपकी आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी का ही सेटल सेटलमेंट होता है और किसी चीज का सेटलमेंट नहीं होता है। तो electronic credit ledger is used for paying output tax. Output tax is collected on sales और supplies. Manner of utilization electronic credit ledger, सुनो, utilization depends on type of credit. IGST credit pays IGST, then CGST, SGST या यूटीजीएसटी। तो इसका हम लोगों ने बात की थी कि सबसे पहले आईजीएसटी का जो क्रेडिट है वो आप आईजीएसटी की लाइबिलिटी के अगेंस्ट यूटिलाइज करोगे, उसके बाद सीजीएसटी या एसजीएसटी में जैसे भी आपका मन हो। सीजीएसटी का जो क्रेडिट है पहले आप सीजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज करोगे, फिर आईजीएसटी। एसजीएसटी का जो क्रेडिट है पहले आप एसजीएसटी की लाइबिलिटी के अगेंस्ट यूटिलाइज करोगे, फिर आईजीएसटी। और सीजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी के अगेंस्ट नहीं कर सकते, एसजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी के अगेंस्ट नहीं कर सकते।
Maximum portion of output tax to be paid from e credit ledger. अब देखो, government can specify maximum portion for payment using electronic credit ledger. Applies to registered persons or groups. Conditions set for using electronic credit ledger to pay tax liability. तो इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था ना, <clears throat> वो रूल 86 बी पढ़ा था ना, जहां पर यह था कि अगर आपकी महीने की सेल 50 लाख को क्रॉस कर रही है तो फिर आप अपनी टोटल आउटपुट लायबिलिटी का सिर्फ 99% ही इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से ले सकते हो, 1% आपको कैश में पे करना ही पड़ेगा, right. Refund of balance in electronic credit, uh, credit ledgers, तो remaining balance is refunded as per section 54 provision. आओ इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर के बारे में बात करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर, तो ये क्या करता है, ये लायबिलिटीज को रिकॉर्ड करता है और ये डिजिटली मेंटेन किया जाता है जिस जो भी प्रिस्क्राइब कंडीशंस है उसके हिसाब से। देखो order of discharge of liabilities, देखो tax payers pay dues in the specific order. इसका मतलब सिंपली ये हो गया कि अगर आपके पास पैसा है और आपको आपकी जो भी आउटपुट लाइबिलिटीज हैं, चाहे वो जीएसटी की हो, इंटरेस्ट की हो, पेनल्टीज की हो, किसी की भी हो, आपके पास पैसा कम पड़ रहा है तो किस ऑर्डर में माना जाएगा कि आपने ड्यूज को पे किया है। तो सबसे पहले आप प्रीवियस टैक्स पीरियड के ड्यूज को पे करोगे, पे किया हुआ माना जाएगा। फिर करंट टैक्स पीरियड ड्यूज मतलब आउटपुट वाला, उसके बाद any other dues under GST act और रूल्स इंक्लूडिंग सेक्शन 73 और 74 डिमांड्स। तो ये जो भी आपके स्क्रूटिनी वगैरह वाले केसेस होते हैं उसके बाद इनको दिया जाएगा। तो पहले आप प्रीवियस ईयर्स के जितने भी होंगे, प्रीवियस टैक्स पीरियड के जितने भी आपके होंगे, वो सारे के सारे ड्यूज आप पे करोगे, उसके बाद करंट ईयर वाले करोगे और उसके बाद आप ये एक्ट्स और रूल्स पे uh, करोगे, मतलब ये डिमांड्स वगैरह को यूटिलाइज करोगे। Incidence of tax deemed pass हो जाता है जब अगर आपने जीएसटी आउटपुट लायबिलिटी पे कर दी तो मान लिया जाएगा कि जो भी आपका रेसिपिएंट है, आपने, आप सप्लायर हो ना, आपने जीएसटी लायबिलिटी पे कर दी सरकार को, तो जो भी रेसिपिएंट है उसको उसका आईटीसी मिल जाएगा, मतलब उसको उसका क्रेडिट मान लिया जाएगा कि पास हो चुका है, जो कि सही भी है। तो payment GST implies passing tax burden to the recipient unless proved otherwise. Date of credit in the government account is considered date of deposit in the electronic cash ledger. आओ देखो utilization of ITC and order of utilization of ITC, इसके बारे में हम लोगों ने बात की हुई है। तो आईटीसी यूटिलाइजेशन की कंडीशंस क्या है? Section 49A, ITC on central, state और union territory taxes used only after integrated tax ITC is fully utilized. तो इसके बारे में हम लोगों ने बात की कि पहले आईजीएसटी का यूटिलाइजेशन पूरा करो, उसके बाद ही आप सीजीएसटी या एसजीएसटी का यूटिलाइजेशन करोगे। Order of ITC use, government can specify the sequence for using ITC types based on council recommendations. सरकार बता सकती है कि अगर कुछ भी मान लो चेंज वेंज है तो वो सरकार बता सकती है। आईटीसी यूटिलाइजेशन ऑर्डर, तो देखो rule 88A outlines ITC utilize ITC use order, इसके बारे में बात की हुई है कि इंटीग्रेटेड टैक्स मतलब IGST first pays integrated tax, surplus can pay central, state और यूनियन टेरिटरी टैक्स। जो भी आईजीएसटी की लायबिलिटी के ऊपर बचता है उससे आप सीजीएसटी या एसजीएसटी की लायबिलिटीज को पे ऑफ कर सकते हो। सेंट्रल, स्टेट और union territory tax ITC used after integrated tax ITC is fully used. तो पहले आईजीएसटी का क्रेडिट पूरा यूटिलाइज हो जाए, उसके बाद ही आप सीजीएसटी या एसजीएसटी का क्रेडिट यूज करोगे।
<clears throat> फिर restrictions on electronic credit ledger rule 86B। फटाफट से वीडियो को कर दो लाइक। आप लोग देख रहे हो किस तरह से क्रिस्प और कंसाइज नोट्स यहां पर बने हुए कि एक एक लाइन पढ़कर आपको एकदम क्लियर हो जाए। दिस इज बेसिकली जो आपके हैंड रिटन नोट्स नहीं होते, जो हैंड रिटन नोट्स होते हैं उस टाइप के नोट्स हैं ये, ठीक है, कि आपने पूरा पूरा सेंटेंस पढ़ा, उसको शॉर्ट में आपने अपने आप से लिख लिया, ठीक है। तो ये उसी टाइप के नोट्स यहां पर मैंने बनाए हुए, तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट से। Restrictions on electronic credit ledger rule 86B। तो rule 86B restricts using electronic credit ledger for output tax when taxable supply exceeds 50 lakh rupees per month, limited to 99% of the tax liability from available ledger credit. इसके बारे में हम लोगों को पता ही है। आओ इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में बात करते हैं। तो मेंटेनेंस कैसे होती है? Electronic cash ledger is a digital ledger for GST related payments. Maintenance in form GST PMT 05 on government's common portal, records deposit and tracks their usage of for various uh, GST payments, credited for deposits and debited for payments. तो ये सारी बातें हम लोगों को पता ही है कि इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर जब आप पैसा डालोगे तो क्रेडिट होगा, जब उससे पैसा यूटिलाइज करोगे तो डेबिट हो जाएगा। जनरेशन ऑफ चालान, देखो challans form GST PMT 06 are created for GST payments. तो जीएसटी के पेमेंट करते समय आपको चालान जनरेट करनी होती है, इस फॉर्म में ये चालान जनरेट हो जाती है। Validity period of 15 days from generation date, तो ये चालान की वैलिडिटी 15 दिन की रहती है। Challan specify payment type and amount, तो पेमेंट किस टाइप का हो रहा है, इंटरेस्ट है, पेनल्टी है, फीस है, जीएसटी है, क्या है, तो वो चालान में स्पेसिफाइड रहता है। इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आप कैसे पैसा डिपॉजिट कर सकते हो, तो payment methods, when depositing funds into electronic cash ledger various payment methods are available, जैसे internet banking, UPI, IMPS, credit debit card, NEFT, REG, RTGS. Over the counter payment भी कर सकते हो, तो डिपॉजिट कैश, चेक और demand draft at authorised banks for amount up to ten thousand rupees per challan per tax period, ठीक है। तो अगर आपको ओवर द काउंटर करना है, अगर आपको ओवर द काउंटर मतलब आपको कैश वगैरह में करना है तो दस हजार रुपए पर चालान तक का आप कर सकते हो। लेकिन अब यहां पर कुछ ऐसे एग्जेम्पशंस हैं जिनके ऊपर दस हजार की लिमिट नहीं लगती है, ठीक है। मतलब अगर मेरे को चालान का पेमेंट करना है कैश में तो फिर मैं दस हजार रुपए तक का ही कर सकता हूं, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर दस हजार की लिमिट नहीं लगती है। तो ओटीसी पेमेंट एग्जेम्पशंस क्या क्या है? The 10,000 OTC payment restriction doesn't apply in specified cases, including deposits made by government departments or persons notified by the commissioner. अगर government department deposit कर रही है तो उसके ऊपर 10,000 की यूनिट लिमिट नहीं है। Recovery of outstanding dues by proper officer or any other authorized officer, including recovery through attachment or sale properties. ठीक है, sale of properties. तो इसमें क्या हो जाता है कि अगर रिकवरी जमा करनी है, किसी क्लाइंट ने कुछ ना कुछ तो बदतमीजी की है और उस क्लाइंट का केस वगैरह चल रहा है और उस क्लाइंट से रिकवर किया हुआ है हमने बहुत सारा पैसा और उस पैसे को हम जमा करने जा रहे हैं, तो क्या बैंक बोलेगा नहीं नहीं दस हजार से ऊपर कैश में नहीं होगा, ठीक है। अरे यार क्लाइंट ने खा रखा था उसका पैसा हम जमा करने जा रहे हैं, ठीक है, मतलब क्लाइंट क्या किसी भी असेसी ने, टैक्सेबल पर्सन ने खा रखा था उसका पैसा हम जमा कर रहे हैं।
Amounts collected, amounts collected during investigations, enforcement activities और ad hoc deposits by proper officer और any other authorized officer। तो ये भी वही ऑफिसर्स वगैरह वाले जो भी चीज़ है उसमें भी आपका ये हो जाता है कि, अ, अ, 10,000 की रेस्ट्रिक्शन अप्लाई नहीं करती है। आओ देखो, additional provision for OIDAR services. तो if you provide online information and database access और retrieval services from outside India to a non taxable online recipient, you can use international money transfer via the Society for Worldwide Inter, uh, Inter, uh, Interbank Financial Telecommunication Payment Network. Specific date for this provision will be notified by the board. ये वैसे भी CA final के लिए है, उतना ज्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक। Commission responsibility when making a payment specified in the challan, any commission payable for the payment will be borne by the person making the payment. तो अगर कुछ कमीशन वगैरह देना है तो जो बंदा पेमेंट कर रहा है उसी को कमीशन पे करना होगा। Payment by unregistered supplier using TIN। तो unregistered individuals can use temporary identification numbers for payments. तो अगर मैं अनरजिस्टर्ड हूं और मेरे को टेम्पररी आइडेंटिफिकेशन नंबर मिला है क्योंकि मैंने जीएसटी के रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया हुआ है, तो मैं उस टीआईएन के बेसिस पर पेमेंट कर सकता हूं। मैंडेट फॉर्म फॉर एनईएफटी और आरटीजीएस पेमेंट्स, तो रिक्वायर्ड फॉर एनईएफटी, आरटीजीएस और आईएमपीएस पेमेंट्स, इनके लिए मैंडेट फॉर्म चाहिए होता है। Mandate form is generated along with challan, valid for 15 days. फिर एक चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, ये जनरेट होता है आफ्टर सक्सेसफुल डिपॉजिट। तो जब भी आपने चालान में के थ्रू आपने पैसा जमा कर दिया, फिर एक चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट होगा। Unique identifier provided, provided by the collecting bank. तो जिस भी बैंक ने, अ, पैसा आपका लिया है, जिस भी बैंक में आपने पैसा जमा किया है, वही सीआईएन जनरेट करेगा। And this is crucial for tracking and identifying payment, uh, payment transactions. ठीक है, तो इससे आप अपने ट्रांजैक्शंस को ट्रैक कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो। Credit in electronic cash ledger on receipt of CIN। तो amount is credited upon receiving CIN। आपको एक बार सीआईएन मिल जाए तो अमाउंट आपका इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्रेडिट हो जाता है। Functions as a digital account to track deposits. ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर वही है, इसमें आप पता लगा सकते हो कि हाँ यहाँ पर, अ, ये, ये, ये मैंने डिपॉजिट किया हुआ है। ठीक है, चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर के थ्रू आप ये, अ, आइडेंटिफाई कर सकते हो। Representation to bank on non generation of SIN despite payment. अगर आपने पेमेंट कर दिया और आपका सिन डिस्पाइट, आपका सिन जनरेट नहीं हुआ तो आप बैंक से बात कर सकते हो। तो complaint process for non generated और अनकम्युनिकेटेड सिन, ये यहां पर है रूल 87(8 में। सबमिशन थ्रू फॉर्म जीएसटी पीएमटी 07, तो अगर आपका सिन जनरेट नहीं हुआ तो आप जीएसटी पीएमटी 07 में कंप्लेंट डाल सकते हो। एडिशनल प्रोविजन क्या है, नाउ दिस इज अमेंडमेंट जो कि 26 दिसंबर 2022 से आया गया था। देखो, If the bank fails to communicate the details of SIN to the common portal, the electronic cash ledger may be updated based on the electronic scroll provided by the Reserve Bank of India. Right? तो अगर बैंक ने आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का बैलेंस अपडेट नहीं किया, आपने बैंक के थ्रू पेमेंट कर दिया, आपने बैंक के थ्रू पेमेंट कर दिया, सिन जनरेट नहीं हुआ, सिन जनरेट नहीं हुआ, आपका ई कैश लेजर भी अपडेट नहीं हुआ, तो ऐसे में क्या होगा, बैंक्स ई स्क्रॉल की मदद से, ई स्क्रॉल की मदद से आपका ई कैश लेजर अपडेट कर सकते हैं। अभी ई स्क्रॉल क्या होता है इसके बारे में हम लोग यहां पर बात करेंगे। ठीक है, तो बैंक ई स्क्रॉल की मदद से आपके लेजर में बैलेंस को अपडेट कर सकते हैं। ई स्क्रॉल कौन प्रोवाइड करता है, Reserve Bank of India provide करता है।
The e-scroll should match the details mentioned in the challan generated on the common portal in form GST PMT 06. तो GST PMT 06 वाले फॉर्म में जो हम लोगों ने चालान जनरेट की थी उसकी डिटेल्स ई स्क्रॉल से मैच करनी चाहिए। This provision ensures that the e-cash ledger is updated accurately even if there are issues with the SIN communication. तो अगर SIN generate नहीं भी हुआ तब भी एटलीस्ट e-cash ledger का बैलेंस आपका अपडेट होना जा, हो जाना चाहिए। इससे ये वाला प्रोसेस इंश्योर हो जाता है। Now what is e-scroll? तो an e-scroll refers to an electronic scroll which is a digital document or record that contains details of financial transactions. Very nice. ठीक है। In the context of electronic cash ledger, the e-scroll is provided by the R, RBI and it contains information about the payments made by individuals or businesses. ठीक है, तो जब भी मैं जमा करता हूँ कुछ भी पैसा मैं इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जमा करूंगा तो आरबीआई से एक ई स्क्रॉल जनरेट होगा। तो जिस बैंक में मैंने पैसा जमा किया, उस बैंक, जिस बैंक के थ्रू मैंने पैसा जमा किया, अगर उस बैंक से सिन जनरेट नहीं भी हो पाया तो आरबीआई से ई स्क्रॉल जनरेट होता है। So the e-scroll is used as a reference to ensure that electronic cash ledger is updated accurately when there are issues with the communication of challan identification number from the bank to the common portal. It helps in uh, it helps in reconciling the payment details and ensuring that correct uh, ensuring the correct updating of electronic cash ledger. ठीक है, आओ sir, next. Credit of TDS TCS. So TDS and TCS amounts credited to the electronic cash ledger usable for various GST related payments. Refund amount to be deposited. Refund request debits the specific amount from the ledger. Ensures accurate ledger balance after processing. तो ये भी ई कैश लेजर में सब होता रहता है। Credit on account of rejection of refunds. ठीक है, अगर आप रिफंड की मांग कर रहे हो, अगर आप रिफंड की रिक्वेस्ट कर रहे हो, अगर आप रिफंड की रिक्वेस्ट कर रहे हो तो आपका ई कैश लेजर डेबिट हो जाता है, और अगर आपका रिफंड का रिजेक्शन हो गया तो आपका ई कैश लेजर फिर से क्रेडिट हो जाएगा। तो refund rejection credits the debited amount back to the ledger facilitated through form GST PMT 03. Communication of discrepancy to jurisdictional officer. Registered persons report ledger discrepancies via form GST PMT 04. Transfer of amount from one account head to another, ये भी हो, हो ही जाता है। तो देखो, transfer of funds between ledger categories बिल्कुल हो जाता है। Utilizes form GST PMT 09, enhances financial management within the ledger. Transfer of cash balance to distinct person, देखो distinct person मतलब वही क्या जिसका registration अलग है। तो transfer of funds to another person's electronic cash ledger specific to central tax or integrated tax, conditions apply including the absence of unpaid liabilities. Explanation क्या है? Refund rejection upon appeal rejection. Refund rejection कब माना जाएगा? जब आपने अपील की और आपकी अपील रिजेक्ट हो गई। Refund deemed rejected if an appeal isn't filed or an undertaking not to be filed, not to file is given to the proper officer. तो आपने अगर अपील फाइल ही नहीं की या फिर आपने ये एक एक ये अंडरटेकिंग दे दी कि मैं अपील फाइल ही नहीं करूंगा, तब <coughs> तब भी मान लिया जाएगा कि आपका आपने जो रिफंड क्लेम किया था वो आपका रिजेक्ट हो गया है। आओ सवाल देखते हैं।
Let's look at the question now. तो Pranesh has deposited a sum of 5000 rupees under the head fee column of cess uh, and 4000 rupees was lying unutilized under the head penalty column of IGST. Both the deposits were made wrongly instead of depositing under the head of fee column under SGST. ठीक है, तो यहाँ पर हो क्या गया कि IGST column के अंदर इसने फी और सेस में डाल दिया। ठीक है, IGST का कॉलम था, IGST का कॉलम था, उसमें अनयूटिलाइज्ड चार चार हजार रुपए पड़ा हुआ था। देखो, Pranesh had deposited a sum of 5000 rupees under the head of fee column of cess. Cess के अंदर फी के अंदर इसने 5000 रुपए डाल दिया था और IGST के अंदर पेनल्टी वाले हेड के अंदर 4000 रुपए अनयूटिलाइज्ड पड़ा हुआ था। Both the deposits were made wrongly instead of depositing under the head of fee column of under SGST. पैसा कहां पर डालना था? पैसा हमें SGST के फी के कॉलम के अंदर डालना था। तो क्या अब हम सेस कॉलम के अंदर फी वाला पांच हजार रुपए इधर डाल सकते हैं और IGST के अंदर पेनल्टी वाला चार हजार रुपए इधर डाल सकते हैं? तो in the light of provisions of section 49(10) and 49(11) of the CGST Act 2017, briefly explain the relevant provisions as how can Pranesh rectify these errors. आओ देख लो। तो a registered person is allowed to make intra-head or inter-head transfer of amount as available in electronic cash ledger using specified form GST PMT 09. He can transfer any amount of tax, interest, penalty, fee or others under one major or minor head to another major or minor head as available in the electronic cash ledger. Therefore, in the given case, amount of 5,000 rupees available under minor head fee of the major head cess and 4,000 rupees available under minor head penalty of the major head IGST can be transferred to the minor head fee of the major head SGST using specified form GST PMT 09. ठीक है, तो ये आपका इस तरह से होता जाएगा। मैं फिर से बता रहा हूं, अगर आप लोग डिटेल में इसको पढ़ना चाहते हो तो आप बुक में से अपने आप पढ़ सकते हो। बुक में सब कुछ बहुत डिटेल में सब कुछ समझाया हुआ है। ठीक है, just because this is fast track, तो यहाँ पर मैं आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम करवा रहा हूँ और मैं जल्दी जल्दी आपको करवा रहा हूँ, क्योंकि ये chapter payment of tax chapter करने में हम लोगों को कम से कम पांच क्लासेस लगती हैं दो दो घंटे की, because a lot of questions are there and lot of these things are there. लेकिन अगर मेरे को इसको एक डेढ़ घंटे के अंदर अंदर आप लोगों को पूरा का पूरा रिवाइज करना, of course I have to speed up a little, right. तो आप लोग को अगर और डिटेल में पढ़ना है या पहले आपने कभी भी नहीं पढ़ा है तो फिर आप डेफिनेटली अपनी बुक से या मेन नोट से आप लोग रिवाइज इसको कर सकते हो। आइए बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के बारे में। तो maintenance, it's an account for eligible persons under GST, recorded in form GST PMT 02, tracks and manages input tax credit. Debits कौन कौन से होते हैं? डेबिट्स जो है वो आईटीसी को रिड्यूस करते हैं। मतलब क्या हुआ कि जैसे ये पता चला कि हाँ ये वाला क्रेडिट मेरे को मिल सकता है, वो उससे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर क्रेडिट हो जाएगा, और जब उस आईटीसी को यूटिलाइज मैं करूंगा तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर डेबिट हो जाएगा। Happens when ITC is used to pay the tax liability. ठीक है, रिफंड्स डिडक्टेड, तो refund claims deduct from the ledger. अगर आप रिफंड ले रहे हो तो ऑब्वियसली वो बैलेंस आपका कम हो जाएगा। ठीक है, अगर आप आईटीसी का रिफंड लेना चाहते हो तो आपका जो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के अंदर बैलेंस पड़ा है वो कम हो जाएगा ना। Follow section 54 of the CGST Act. देखो, रिजेक्टेड रिफंड रिक्रेडिटेड, अगर आपका रिफंड रिजेक्ट कर दिया गया, अगर आपका रिफंड रिजेक्ट कर दिया गया तो फिर क्या होगा, वो फिर से क्रेडिट हो जाएगा।
Done via form GST PMT 03। Recredit for erroneous payment, अगर आपने गलती से, अगर आपने गलती से उसको यूटिलाइज कर लिया या आपने ज्यादा पे कर दिया, आपके पास आईटीसी था और आपने गलती से पेमेंट कर दिया तो वो वापस क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो wrongly paid tax recredited if refundable via form GST PMT 03। Repayment of erroneous refund, मान लो आपको गलती से रिफंड आ गया तो ये वापस आपका डेबिट हो जाएगा, ठीक है, वापस आपका डेबिट हो जाएगा। तो refund received by mistake can be repaid, debited from electronic cash, electronic cash ledger. No direct entries, entries are automated based on rules, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में आप खुद से कुछ एंट्री नहीं कर सकते। मैंने आपको बताया था ना इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में कैसे आएगा, जीएसटीआर टू बी में आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि ये लेना है, ये लेना है, ये लेना है, तो उससे जीएसटी, उससे electronic credit ledger automatically populate होता रहेगा। Discrepancy reporting, report ledger discrepancies via form GST PMT 04। अगर मान लो कोई डिस्क्रिपेंसीज है तो आप फॉर्म जीएसटी पीएमटी 4 के थ्रू ये कर सकते हो, डिस्क्रिपेंसीज को रिपोर्ट कर सकते हो। Deemed refund rejection, appeal rejected और अंडरटेकिंग मींस रिफंड डिनाइड। ठीक, आओ देखो इधर, Clarifications regarding utilization of amounts available in the electronic credit ledger and the electronic cash ledger for payment of tax and other liabilities. कुछ कुछ clarifications हैं क्या? Can the electronic credit ledger be used for tax payment under GST? Of course. Electronic credit ledger funds can be used for output tax payment under CGST IGST Act. Payment follows ITC utilization order. तो आईटीसी यूटिलाइजेशन वाला ऑर्डर वही हम लोगों ने बात की, पहले आईजीएसटी फिर सीजीएसटी फिर एसजीएसटी। आउटपुट टैक्स में क्या क्या आएगा? सेल्फ असेस्ड और law induced payments but not reverse charge taxes. तो अगर आपकी कोई रिवर्स चार्ज वाली लायबिलिटी है, क्या आप उसको आईटीसी के थ्रू सेटल कर सकते हो? बिल्कुल भी नहीं। Next, can the electronic credit ledger pay liabilities other than tax? No. Electronic credit ledger का जो बैलेंस है वो सिर्फ और सिर्फ आउटपुट लायबिलिटी ऑफ टैक्स के लिए यूटिलाइज किया जा सकता है, इंटरेस्ट, पेनल्टी, फीस वगैरह के लिए नहीं किया जा सकता है। तो electronic credit ledger is solely for output tax payments under CGST IGST Act. It can not cover interest, penalty, fee और cash refunds for errors. Can the electronic cash ledger pay GST liabilities? Of course yes. तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर सब कुछ पे कर सकता है, टैक्स, पेनल्टीज, फी और एनी जीएसटी रिलेटेड पेमेंट। बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर के बारे में, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में इनपुट, वो डेबिट क्रेडिट सब कुछ होता है। तो it tracks amount of it tracks it tracks amounts a person owes under GST. तो मैं कितना पैसा जीएसटी में ओ कर रहा हूं इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर से मुझे पता चल जाएगा। Recorded in form GST PMT 01 on the common portal. Each liable person has one, different from electronic cash and credit ledgers. इसमें क्या क्या डेबिट होगा? Debited for tax, interest, penalty, etc. Debited upon return, officer's order or accrued interest. Keeps track of what's owed. ठीक है, तो जितना भी पैसा मेरे को वापस मिलता रहेगा, रिटर्न होगा या कुछ भी होगा, तो वो डेबिट होता रहेगा।
और ये जो भी मैं इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह पे करूंगा तो ये भी मेरा डेबिट होता रहेगा, ठीक है। तो पेमेंट प्रोसेस क्या है? यूज इलेक्ट्रॉनिक कैश या credit ledger, records liabilities in register, payment by ledger debiting and register crediting, ठीक है। तो पेमेंट कैसे होगा? जब आप लेजर को डेबिट करोगे मतलब आपने पेमेंट किया, और जब आपका वो जितने भी आपकी आउटपुट लायबिलिटी होगी उससे इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर आपका क्रेडिट होगा। Payments from cash ledger for TDS, TCS, reverse charge, composition scheme, interest penalty fees, debit elect, uh, debit electronic cash ledger, credit liability register. तो आप इसमें क्या करते हो? कैश लेजर को डेबिट करोगे, इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर को आप क्रेडिट करोगे। Tax relief adjustments, demands recorded, reduced by relief from appeal, recorded in register, adjusted upon appeal outcome. ठीक है। पेनल्टी रिडक्शन वाले क्या एडजस्टमेंट्स होते हैं? देखो, imposed penalty recorded, reduced by payment, adjusted in the register to reflect the reduction. Discrepancy reporting, discrepancy is reported to the tax officer through form GST PMT 04 on common portal. मैं आपको फिर से बता रहा हूं, अगर किसी को भी लग रहा है ना कि सर ये क्या ही कर रहे हो, ये थोड़ा सा ऊपर से जा रहा है, तो भाई ये थोड़ा सा ऊपर से इसलिए जा रहा है क्योंकि आपको जो बेसिक है वो याद नहीं है, ठीक है। तो आपको अगर मतलब पहले पढ़ना पड़ेगा, ये रिविजन है ना, ये रिविजन है, तो अगर ये आपको थोड़ा भी लग रहा है कि ये तो ज्यादा छोटा हो गया या कुछ भी है, तो ये तुरंत क्लिक करेगा आपको अगर आपने अपना मेन पढ़ा हुआ होगा तो। अदरवाइज तो ये मेन नोट्स ही हो जाएंगे ना, उसका कोई फायदा नहीं होगा, राइट। तो ये जो कंसाइज और समरी नोट्स आप लोग यहाँ पर देख रहे हो कि एक एक लाइन में पूरा पूरा प्रोविजन मैंने समराइज करके लिखा हुआ है, इसका रीजन ही है कि अगर आपने रेगुलर पढ़ा हुआ होगा तो आप इसके नो इसके थ्रू आप बहुत तेजी से रिवाइज कर सकते हो। मैं आपको फिर बोल रहा हूं, अगर आपके पास बुक है मेरी तो आप उसमें से डिटेल चैप्टर पढ़ सकते हो। डिटेल चैप्टर पढ़ना, हेडिंग बाय हेडिंग आपको यहां पर समरी दिखाई दे जाएगी, हेडिंग बाय हेडिंग, ठीक है। तो जो भी हेडिंग में जो जो पॉइंट्स है उन सभी पॉइंट्स को यहां पर शॉर्ट करके मैंने लिखा हुआ है, राइट। और वही मैं आप लोगों को पढ़ के समझा भी रहा हूं। देखो, Identification number for each transaction, her transaction के लिए एक आइडेंटिफिकेशन नंबर आपका असाइन किया जाता है, उसको यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर कहते हैं। तो जितनी बार भी आपका डेबिट या क्रेडिट का ट्रांजैक्शन होगा एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट हो जाएगा और ये कॉमन जीएसटी पोर्टल में जनरेट होता है। Recording in liability register, when paying a liability, UIN linked to that payment is noted in the electronic liability register. तो जब भी आप कोई भी लायबिलिटी पे करोगे तो उस लायबिलिटी से linked unique identification number electronic liability register में नोट हो जाएगा। This register tracks all tax obligations. अब देखो, UIN for credit entries. UIN also assigned to credit entries in the liability register for various reasons. Such entries could be adjustments, refunds or any activity increasing the credit balance. Purpose क्या है? UINs ensure proper documentation and traceability of financial activities concerning tax and liabilities. ठीक है, आओ नेक्स्ट चीज आती है आपके पास CPIN, CIN, BRN, EFPB. CPIN क्या होता है? Common portal identification number. अब ये क्या क्या चीजें इसमें आप लोग पढ़ सकते हो। CIN is challan identification number, BRN is bank reference number, EPB is electronic focal point branch. तो ये मतलब छोटी छोटी चीजें इसको आप लोग अपने आप से पढ़ सकते हो। आओ देखो, जो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो ये है, interest on delayed payment of tax. अगर आपने टैक्स को देर से पे किया तो आपके ऊपर इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। सुनना, interest rate, if tax payment is delayed a person must pay interest at the rate of 18% annual rate, मतलब 18% per annum on the unpaid tax amount, ठीक। इंटरेस्ट कैलकुलेशन कैसे होती है सुनना, interest starts accruing the day after the tax due date and continues until the tax is paid. तो जिस दिन आपकी टैक्स की ड्यू डेट थी, जैसे टुडे इज ट्वेंटिएथ सितंबर, ठीक है, अगर मैंने अगस्त वाला जीएसटी ट्वेंटिएथ सितंबर तक पे नहीं किया तो कल से इस पे इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा at the rate of 18% per annum. Interest on net tax payable, अब देखना, अब देखना यहां पर, this is a very important point. Interest applies if a tax payer files their return after the due date. Interest कब लगेगा? अगर आपने रिटर्न ही 20, जैसे आज 20 सितंबर है ना, तो अगस्त वाला रिटर्न मेरे को आज तक फाइल करना होगा। अगर मैंने आज रिटर्न फाइल नहीं किया, जीएसटीआर थ्री बी मैंने आज फाइल नहीं किया, तो फिर कल से इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा। It is calculated on the tax payable for the period after considering input tax credit. तो कितने पोर्शन पर इंटरेस्ट लगेगा? क्या टोटल आउटपुट लायबिलिटी पर लग जाएगा? नहीं, total output liability minus ITC उस पर लगेगा। Specific conditions, specific calculation rules apply. अब देखो, इंटरेस्ट ऑन रॉन्ग आईटीसी क्या है ये? If someone wrongly claims or uses input tax credit, they may owe interest at a government determined rate, currently 18%. तो अगर आपने आईटीसी wrongly utilize कर लिया तो फिर 18% का, अ, 18% का, अ, इंटरेस्ट आपको उस पर भी देना पड़ेगा। की पॉइंट्स देखो, टैक्स का मतलब हो जाता है tax payable under the act और rules. Interest payment is voluntary even without a demand. Interest is debited to the electronic liability register. It cannot be paid from the electronic credit ledger but can be settled using the electronic cash ledger. तो इंटरेस्ट वगैरह आप क्रेडिट लेजर से नहीं कर सकते हो। अब आप ये देखो, this is a very very important rule, this is a very very important rule. तो आप इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ठीक है, और ये भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देखो, अगर आपने रिटर्न लेट फाइल किया तो जितना कैश में आपको देना है, जितना मतलब आउटपुट लायबिलिटी माइनस आईटीसी, जितना आपको कैश में पे करना है उसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा। If the return is filed late, interest 18% per annum is calculated only on the tax payable via cash, यानी debiting electronic cash ledger, not on the part covered by input tax credit. On time अगर आपने फाइल कर दिया, अगर आपने रिटर्न ऑन टाइम फाइल किया और आपने टैक्स पे नहीं किया, अगर आपने रिटर्न ऑन टाइम फाइल कर दिया और आपने टैक्स नहीं पे किया, तो पूरी आउटपुट लायबिलिटी पर इंटरेस्ट लगेगा।
तो फुल अमाउंट पर लगेगा। If the return is filed on time but the tax payment is delayed, interest at the rate of 18% per annum applies to the entire tax amount. Wrong ITC calculation, if ITC is wrongly claimed and used, interest 18% per annum applies from the date of wrongful use until reversal or tax payment. ठीक है, तो जिस दिन आपने क्लेम किया तब से लेकर जब तक आप उसको रिवर्स नहीं कर देते तब तक ये लगेगा। रॉन्ग आईटीसी यूटिलाइजेशन डेट क्या होती है? Wrongly claimed ITC is considered used when the electronic credit ledger balance falls below the wrongly claimed amount. ठीक है, जब बैलेंस जो है, जब जो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का जो बैलेंस है वो रॉन्गली क्लेम्ड अमाउंट से भी नीचे चला जाता है। ठीक है, मतलब मैंने सपोज पांच सौ रुपए का आईटीसी क्लेम कर लिया गलती से, ठीक है, अब बैलेंस अगर इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का बैलेंस अगर 500 से ऊपर है तब तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिस दिन इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का बैलेंस 499 पे गया, मतलब मैंने इसको यूटिलाइज कर लिया। Utilization date is either the due date of return filing or the actual filing date, whichever is earlier, for return related use, or the date of debit for other cases. ठीक, very important question, question number 2, बहुत ध्यान से इस वाले क्वेश्चन को आप सब लोग यहां पर देखोगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 बहुत ध्यान से आप लोग देखोगे। ठीक है, let's look at this question now. PQR Limited having filed their GSTR 3B return for the month of August 22 within the due date, that is 20th September 2022. It was noticed in October 22 that tax dues for the month of August 22 have been short paid by 10,000 rupees. The shortfall of 10,000 rupees was paid through cash ledger and credit ledger amounting to 7,500 and 2,500 respectively while filing GSTR 3B of October 22, which was filed on 20th November 2022. Examine, examine and compute the interest payable if any under the CGST Act 2022. अब आप यहां पर एक बात बताओ, क्या रिटर्न टाइमली फाइल्ड है? अगस्त का रिटर्न क्या टाइमली फाइल्ड है? हाँ, अगस्त का रिटर्न जो है वो टाइमली फाइल आपका हो गया है। तो अगर टाइमली फाइल हो गया और आपने जीएसटी नहीं फिल किया तो पूरे के पूरे अमाउंट पर आपका 18% का जीएसटी लग जाएगा, पूरे के पूरे अमाउंट पर 18% का जीएसटी लग जाएगा। ठीक है, तो अब यहां पर क्या हो जाएगा, एग्जामिन एंड कंप्यूट। अच्छा, तो अब यहां पर क्या हुआ, in case of delayed payment of tax interest is payable at the rate of 18% per annum from the date following the due date of payment to the actual date of payment of tax. However, interest is payable only on short paid tax which is paid through electronic cash ledger if return is furnished after the due date. अगर रिटर्न आपने ऑन टाइम फाइल नहीं किया तो फुल अमाउंट पर लगेगा, सॉरी, अगर अगर आपने रिटर्न ऑन टाइम फाइल नहीं किया तो सिर्फ कैश वाले पोर्शन पर लगेगा, अगर आपने रिटर्न ऑन टाइम फाइल कर दिया तो फिर फुल अमाउंट पर लगेगा। अब यहां पर रिटर्न अगस्त का ड्यू डेट तक फाइल हो गया तो पूरे के पूरे दस हजार रुपए पर लग जाएगा। तो due date of payment is twenty eight, twentieth September, actual payment कब किया, ट्वेंटियथ नवंबर। कितने दिन हो गए, 61 डेज हो गए। जीएसटी पेबल दस, दस हजार, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट अठारह परसेंट, अठारह परसेंट दस हजार इंटू सिक्सटी वन बाई थ्री सिक्सटी फाइव, तीन सौ एक रुपया लग जाएगा। What would be your answer if GSTR 3B for the month of August 22 has been filed belatedly on 20th November as above? Return ही देर से फाइल हुआ है, अगर रिटर्न ही देर से फाइल हुआ है तो सिर्फ ये जो Cash ledger and credit ledger amounting to this and this respectively. तो कैश लेजर से साढ़े सात हजार किया ना, तो सिर्फ साढ़े सात हजार रुपए पर इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है, तो सिर्फ साढ़े सात हजार रुपए पर इंटरेस्ट लगेगा। तो अगर रिटर्न बिलेटेडली फाइल किया तो सिर्फ साढ़े सात हजार रुपए पर इंटरेस्ट लग जाएगा, बाकी सब कुछ एग्जैक्टली सेम हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब कुछ एग्जैक्टली सेम हो जाएगा। आओ देखो, transfer of input tax credit, utilization of CGST for IGST dues. देखो, if a taxpayer uses CGST availed as uh, input tax credit to pay IGST dues, government reduces a collected central tax by that amount. ठीक है, अब ये अपना उनका आपसी मामला है। Transfer explanation, simply put, when, when CGST pays IGST, मतलब जब आप CGST की क्रेडिट को IGST की लायबिलिटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर रहे हो, equivalent amount shifts from the central account to the integrated tax account, ensuring proper crediting. ठीक, Uniform treatment, UTGST and SGST receive the same treatment, and this provision mirrors section 18 of the IGST Act 2017. Transfer of certain amounts, देखो, electronic cash ledger transfer, when an amount moves from CGST Act's electronic cash ledger to the SGST Act or UTGST Act's ledger, specific actions are required. क्या? Allocation to state या union territory, an equal amount from the transferred sum will be assigned to the state tax or union territory tax account, ensuring correct tax distribution. <coughs> ठीक है, तो जब आपका इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से आप ट्रांसफर करते हो, सीजीएसटी के अकाउंट से आपका जाता है एसजीएसटी या यूटीजीएसटी में, तो उतना ही पोर्शन आपको एसजीएसटी या यूटीजीएसटी में भी देना होता है, उतना ही पोर्शन आपको देना होता है। The government will establish guidelines and timeframes for this transfer to maintain clarity and consistency. आगे देखिए, transfer of certain amounts, electronic cash ledger transfer, when funds move from IGST Act's electronic cash ledger to SGST या UTGST, additional steps are involved. क्या? Allocation to state and union territory, an equivalent sum from the transferred amount will be assigned to the state tax or union territory tax account, ensuring precise tax distribution. Government की guidelines आएंगी, कुछ-कुछ time frames बनाएंगी। Transfer of input tax credit, देखो, using IGST for CGST. When taxpayers employ integrated tax credits from IGST Act to cover central tax liabilities, government takes specific measures. IGST amount decreases by the credit used, adjusting tax appropriately. Central government transfers a reduced amount of IGST, um, uh, IGST account to the central tax account per the government set guidelines. ठीक है, आपने IGST के क्रेडिट को CGST की लायबिलिटी के अगेंस्ट यूटिलाइज किया तो IGST के अकाउंट से सेंट्रल गवर्नमेंट वाले अकाउंट पे पैसा भेजना पड़ेगा। Using IGST for UTGST same चीज हो जाएगी। अगर आपने IGST के क्रेडिट को UTGST की लायबिलिटी के लिए यूज किया तो IGST के अकाउंट से UTGST के अकाउंट में पैसा सरकार को ट्रांसफर करना पड़ेगा। When taxpayers utilize IGST credits to settle union territory tax liabilities, the government follows distinct procedures. बात वही आ जाएगी कि IGST amount decreases by the credit use, allocating right tax amount to the union territory. Central government transfers a reduced amount from IGST account to the union territory tax account, adhering to the government defined timelines. And similarly, IGST और SGST के लिए भी exact same procedure आपका आएगा। आओ देखो, tax wrongfully collected and paid to the central government और state government. ठीक, IGST paid instead of CGST या एसजीएसटी, अगर आपने सीजीएसटी या एसजीएसटी की जगह पर आईजीएसटी पे कर दिया तो क्या होगा? If a registered person mistakenly pays IGST on a transaction initially considered as interstate but later deemed intrastate, they can claim a refund. Refund ले सकते हो। Refund amount follows prescribed procedures and conditions specified by the authorities. अगर आपने सीजीएसटी या एसजीएसटी पे कर दिया instead of IGST, no interest on IGST, तो आईजीएसटी के ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा। मतलब आईजीएसटी ये होगा ना कि आईजीएसटी तो आया नहीं हो, तो उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट वगैरह नहीं लगेगा। If a registered person pays central tax and state, uh, union territory tax on a transaction that they thought was intrastate but turns out to be interstate, they won't face interest charges on IGST amount owed. This means no additional interest penalties for payment of CGST, SGST instead of IGST due to an honest mistake. क्या ये बात आप सबको समझ में यहां तक आ गई? निष्ठेन फॉरएवर। अब ये जो चैप्टर है इसमें से जिस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं ना, वो मेजरली प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं और आठ नंबर का क्वेश्चन तो मस्ट है। आठ नंबर के जो क्वेश्चंस आते हैं वो तो मतलब मस्ट है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि इसमें से आठ नंबर का कोई क्वेश्चन ना आए। ध्यान दीजिए इधर, Zeon Limited, a GST registered supplier. Zeon Limited, <clears throat> a GST registered supplier located in Ranchi, Jharkhand, is engaged in the manufacturing of washing machines and mixer grinders. It provides you the details of various activities undertaken during the month of September 22 as follows. <clears throat> देखो, outward supplies made during the month 29 lakh rupees, इसमें within Jharkhand है 24 लाख and outside Jharkhand है 5 लाख। मतलब ये CGST and SGST और ये वाला IGST. Purchase of raw materials from registered dealers within Jharkhand, which includes materials worth 2 lakh rupees purchased from Mr. Krishna, a registered person who is paying tax under composition scheme. 7 लाख रुपए का purchases किया है, जिसमें से 2 लाख रुपए की जो purchases हैं वो composition supplier से लिए। Composition supplier से अगर आप कुछ भी purchase करते हो तो क्या आपको उसका input tax credit मिलता है? नहीं। मतलब 7 लाख में से 2 लाख के ऊपर तो आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, 5 लाख पर आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। Bus purchased from registered dealer in Tata Nagar, Jharkhand. Bus used to ferry its 25 workers to and from factory. Bus पर आपको सीजी वो जीएसटी का क्रेडिट मिलेगा, इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा, ऑफ कोर्स मिलेगा। Assume the rates of GST applicable on various supplies as follows. Composition supplies पर सीजीएसटी और एसजीएसटी ये 0.5 0.5, बस पर 14 14 मतलब 28% का जीएसटी, रॉ मटेरियल पर 6 6, washing machines and mixer grinders पर 9 9। मतलब <clears throat> अभी आप अगर इसको देखो काफी तगड़ा क्वेश्चन है ये।
इस पर 9% सीजीएसटी, 9% एसजीएसटी लगेगा। इस पर 18% आईजीएसटी लगेगा। इसमें से 2 लाख पर आपको कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा, 5 लाख पर आपको 6% सीजीएसटी और 6% एसजीएसटी का क्रेडिट मिलेगा। इस पर आपको 14% सीजीएसटी और 14% एसजीएसटी का क्रेडिट मिलेगा। ठीक है। Opening balances of input tax credit as on 1 September 22, CGST, SGST और आईजीएसटी के ओपनिंग बैलेंसेस आपको दिए हुए हैं। All the figures mentioned above are exclusive of taxes. Both inward and outward supplies within state of Jharkhand are to be considered intra-state supplies and outside the state of Jharkhand are interstate supplies. हमें पता ही है। Subject to information given above, all the other conditions necessary for availing ITC have been fulfilled. ठीक। Calculate the amount of net minimum GST payable in cash. कितना कम से कम जीएसटी आपको कैश में पे करना पड़े by Zeon Limited for the month of September 22. Brief and suitable notes should form part of your answer. Now this is a question that came for 8 marks in May 2022. ठीक है, this is a question that came for 8 marks in May 2022 exams. और इसी टाइप के बहुत सारे एग्जाम्स के क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को बुक में करके दिए हुए हैं। मैं ये एक क्वेश्चन करवा रहा हूं, ठीक है। मैंने एक क्वेश्चन इनपुट टैक्स क्रेडिट के टाइम पर करवाया था, एक क्वेश्चन मैं आपको यहां पर अभी करवा रहा हूं, एक और क्वेश्चन मैंने आपको इसी नोट्स में दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैंने आप लोगों को यहीं पर दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 4, राइट। वो आप अपने आप से कर सकते हो। बाकी अगर आपके पास बुक है जो कि होनी चाहिए तो बुक से तो आप और भी बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हो। सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस प्लीज कर लेना। 4-5 क्वेश्चंस में आपको लगेगा कि हाँ यार थोड़ी सी मेहनत लग रही है, उसके बाद आपको आपका एकदम फ्लो बन जाएगा, ठीक है। तो उससे क्या होगा, ये 8 नंबर में से कम से कम 6-7 नंबर आपके पास पक्के हो जाएंगे जीएसटी में, ठीक है, क्योंकि फॉर्मेट्स बना लोगे, कुछ कुछ स्ट्रक्चर आपको समझ में आ जाएगा, तो 8 में से 6-7 नंबर आपके बहुत अच्छे खासे आ जाएंगे। अब देखो क्या हो रहा है, मिनिमम आपको पे करना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप इधर देखोगे <coughs> आउटवर्ड सप्लाईज, ठीक है। तो इंट्रा स्टेट आउटवर्ड सप्लाईज में 24 लाख की किया तो 216 और 216 इंट्रा स्टेट ये हो गया ना आपका इंट्रा स्टेट 24 लाख का, तो इस पर 9% 9%, तो ये आ गया 216 216, ये आपकी आउटपुट लाइबिलिटी आ गई। इंटर स्टेट 5 लाख रुपीस, 18% 90,000, ठीक है। अब हम लोगों को देखना है इनपुट टैक्स क्रेडिट का यूटिलाइजेशन। उसके लिए हमें यह देखना होगा कि हमारे पास कितना इनपुट टैक्स क्रेडिट है। तो उसके लिए हम एक वर्किंग नोट बनाएंगे। ओपनिंग बैलेंस आपके पास 25 और 95 का था, ये देखो 25 और 95। अब हम देखेंगे क्या क्या हमारी परचेजेस हुई हैं। तो रॉ मटेरियल्स हमने खरीदे हैं 7 लाख रुपए के, लेकिन 2 लाख कॉम्पोजिशन वाले से खरीदा है, तो 5 लाख रुपए का रॉ मटेरियल।
पांच लाख रुपए का रॉ मटेरियल है, क्योंकि इंट्रा स्टेट है, क्योंकि इंट्रा स्टेट है और रॉ मटेरियल पर रेट है छह परसेंट छह परसेंट, तो छह परसेंट का सीजीएसटी लगेगा और छह परसेंट का एसजीएसटी लगेगा, नौ नौ मत लगा देना। फिर नेक्स्ट बस परचेज की गई बारह लाख रुपए की, इस पर चौदह परसेंट सीजीएसटी, चौदह परसेंट एसजीएसटी, तो बस परचेज की गई बारह लाख रुपए की, चौदह परसेंट सीजीएसटी, चौदह परसेंट एसजीएसटी। अब आपका टोटल सीजीएसटी का क्रेडिट टू एटीन का है, एसजीएसटी का क्रेडिट टू लाख थ्री थाउजेंड का है और आईजीएसटी का क्रेडिट नाइंटी फाइव थाउजेंड का है। सबसे पहले आपको आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज करना है। आईजीएसटी की लाइबिलिटी कितनी है? नाइंटी थाउजेंड की आईजीएसटी की लाइबिलिटी है। सुनते रहना बहुत ध्यान से। आईजीएसटी की लाइबिलिटी नाइंटी थाउजेंड है, नाइंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का क्रेडिट है, तो नाइंटी थाउजेंड इधर यूटिलाइज कर लेंगे, बचा फाइव थाउजेंड। फाइव थाउजेंड किसको यूटिलाइज करें, सीजीएसटी को, एसजीएसटी को? रूल तो कहता है कैसे भी यूटिलाइज करो, लेकिन अब आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आपको minimum GST payable in cash find out करना है कम से कम। तो कम से कम के लिए क्या करोगे, जिसकी आउटपुट लाइबिलिटी ज्यादा होगी उसमें आप यूटिलाइज करोगे। आउटपुट लाइबिलिटीज दोनों के बराबर है, तो अब जिनका क्रेडिट कम होगा आप उसमें यूटिलाइज करोगे। सीजीएसटी का क्रेडिट है दो अट्ठारह और एसजीएसटी का क्रेडिट है दो तीन। किसका कम है? एसजीएसटी का क्रेडिट कम है, दो तीन है, तो यहां पर पांच हजार रुपए आपने यहां पर यूटिलाइज कर लिए है, ठीक। फिर ये आ गया बस, उसके बाद यहां पर आपने सीजीएसटी यूटिलाइज कर लिया, एसजीएसटी यूटिलाइज कर लिया, तो अब सीजीएसटी में आपका दो हजार रुपए का आईटीसी बन गया और एसजीएसटी आपको आठ हजार रुपए पे करना हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये Payment of Tax वाला चैप्टर है। अब इसमें जितनी प्रैक्टिस आप लोग करोगे उतने ज्यादा आप लोग पक्के बनोगे, ठीक है। तो क्वेश्चंस आपके इसी तरह के आते हैं, ये जो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों ने देखा इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और आठ आठ नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन लिख कर प्रैक्टिस करने, लिख कर, लिख कर इसको सॉल्व करने की आपके पास प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। These are not at all difficult, लेकिन लिख लिख कर आपको प्रैक्टिस करनी आनी चाहिए, ठीक है। बाकी अब एक क्वेश्चन और है, क्वेश्चन नंबर फोर, इसको आप लोग अपने आप से कर सकते हो और बुक से बाकी सारे क्वेश्चंस आप लोग प्लीज प्रैक्टिस कर लीजिएगा। बुक में बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने दिए हुए हैं, ठीक है। मतलब, अ, काफी सारे अटेम्प्ट्स के, पिछले बहुत सारे अटेम्प्ट्स के, आरटीपीस के, एमटीपीस के बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने दिए हुए हैं, तो बुक से आप लोग प्लीज क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लीजिएगा। You can purchase my book from, uh, Kumar Nishant dot com, ठीक है। Thank you so much. Video को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपको सेशन कैसा लगा। हम लोग मिलते हैं कल, और कल हम लोग करेंगे chapter tax invoice, debit and credit notes and e way bill, ठीक है, ये वाला चैप्टर करेंगे। उसके बाद परसों रिटर्न्स करके हमारा GST FastTrack खत्म हो जाएगा। Thank you, take care, bye bye.